नमस्ते दोस्तों, मैं आरोही आरोही के चैनल पे आप सभी का दिल से स्वागत है। आज की हमारी रेसिपी है मटन। तो हम यहाँ पे mutton curry सीखेंगे। जैसे कि पहले ज़माने में दादी नानी बनाती थी, वही टेस्ट, वही स्वाद, वही खुशबू मसालों की एकदम देसी तरीके से यहाँ पे हम मटन बनाना सीखेंगे। तो अगर आप इस तरह से मटन बनाएंगी तो आपके हाथों से बना हुआ मटन खाकर हर कोई तारीफ करेगा आपकी। तो चलिए सीखते हैं मस-, mutton kaise banate hain। तो यहाँ पे सबसे पहले हम मसालों को देखेंगे। एक किलो मटन है तो उस हिसाब से मट-, मसाले कितने लेने हैं। तो यहाँ पे छोटी दालचीनी के टुकड़ा एक लिया है, जीरा मैंने एक चम्मच लिया है, तेज पत्ता पाँच छः लिया है, मिर्ची आप अपने स्वाद अनुसार लीजिए, खड़ी साबुत, और यहाँ पे बड़ी इलायची चार लिया है, छोटी इलायची मैंने छः रखा है, दस बारह लौंग लिया है और काली मिर्च मैंने यहाँ पे एक चम्मच लिया है। तो इन सारे मसालों को हल्का सा तोड़ दीजिएगा, यानी कि बड़ी इलायची और छोटी इलायची और काली मिर्च को दो दो दाने कर दीजिए, तो तड़के में डालिएगा तो ज़्यादा फ्लेवर मसालों का खुल के आता है। तो इन्हें चलिए तोड़ के ले लेते हैं। और अब हमने गैस पे रख दिया था कुकर और तेल गरम हो गया था, तो यहाँ पे तड़का मैंने डाल दिया था, क्योंकि तेल गरम हो गया था। गैस को स्लो करके ही तड़का डालें, तो सारे तड़के डाल दिए हैं। और यहाँ पे मैंने लहसुन भी डाला है और अदरक भी। तो लहसुन मैंने डाला है पूरा एक कप, बड़ा कप एक कप लेना है। लहसुन थोड़ा सा मटन में ज़्यादा डालोगे तो टेस्ट अच्छा आता है। और चार बड़े चम्मच आप अदरक ले लीजिए, चाहे तो बारीक कूट लीजिए या तो उन्हें अच्छा सा दरदरा घिस लीजिए, कद्दूकस कर लीजिए। अब यहाँ पे हरी मिर्ची भी फिर डाला, तो स्वाद अनुसार आप डालिए, मिर्ची कम ज़्यादा कर सकते हैं। और प्याज कितना लेना है, प्याज एक किलो मटन में चार सौ ग्राम लेंगे। तो यहाँ पे चार सौ ग्राम प्याज डाल दिया और उसके बाद अब हम इनमें नमक डाल देंगे। नमक डालने से प्याज हमारी अच्छे से सॉफ्ट हो जाती है जल्दी से। तो नमक ध्यान से, ज़्यादा नहीं डालिए, कम डालिए, आराम से नमक डालिए। तो यहाँ पे नमक ज़्यादा हो जाता है तो आप हमारे चैनल पे जा करके सब्जी में नमक ज़्यादा हो जाता है तो क्या करें, आप वीडियो देख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से गैस को स्लो स्लो करके हमने प्याज को भून लिया। ज़्यादा नहीं भूनना है क्योंकि मटन हमारा प्याज के साथ ही पकेगा। तो यहाँ पे अब हम मटन डाल लेंगे और इनको ढक ढक के पका लेंगे। अभी तो कुकर आपको भरा भरा दिख रहा है, लेकिन ये धीरे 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 मटन पकेगा तो मटन गलता जाता है, तो कुकर थोड़ा सा खाली हो जाए। तो ये देखिए इस तरह से हमारा मटन थोड़ा सा नीचे चला गया पक के। तो अब हम यहाँ पे हल्दी डालेंगे दो चम्मच और यहाँ पे रेड मिर्ची पाउडर डाला है। मिर्ची आप अपने स्वाद अनुसार ही डालिएगा ध्यान से। तो यहाँ पे मिर्ची डाल लिया। उसके बाद हम एक चम्मच और काली मिर्च लेंगे और उन्हें बारीक कूटेंगे।
अब हम इस समय काली मिर्च बारीक कूट करके हल्का सा दरदरा कूट सकते हैं खल बट्टे में या तो मिक्सर में आप चला सकती हैं। मैंने खल बट्टे में कूटा है, थोड़ा सा दरदरा ही रखा है और काली मिर्च को डाल दिया। अब इनमें अच्छे से इनकी खुशबू मसालों की आएगी तो इनमें अच्छे से धीरे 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 ही चलाएंगे। तो देखिए प्याज कितना पानी छोड़ दिया है और मटन, इसमें कोई पानी वगैरह आपको नहीं डालना है। ये देखिए अभी ये आराम से धीरे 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 आप चलाती रहेंगी। और हाँ, मटन जितना टाइम लगता है पक, पकाने में, यानी थोड़ा सा टाइम लगता है मटन पकने में, आराम से पकने दीजिए तो खाने में टेस्ट और ज़्यादा आता है। तो इनको धीरे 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 ही पकाएंगे, गैस को स्लो रखेंगे ताकि ये प्याज का पानी, गैस को तेज़ कर दोगे तो पक जाएगा, प्याज का पानी जो है सूख जाएगा, तो फिर आपको ऊपर से पानी डालना पड़ेगा। उस तरह से फिर मटन में स्वाद अच्छे से नहीं आता। तो देखिए धीरे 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 ही हमने मटन को पका लेना है, गैस को स्लो करके इन्हें ढक ढक के पका लेना है। तो ये देखिए धीरे धीरे ये नीचे गल के कम होने लगे हैं, पकने लगे हैं अच्छे से। तो अभी इनका कलर देखिए इस तरह से है और अभी देखिए पक के इस तरह से हो जाएंगे। इनका कलर देखिए इतना प्यारा, मसाला एकदम भून गया, मटन भी अच्छे से दिखने लगा पका हुआ। तो अब क्या करेंगे, अब यहाँ पे आपको लेना है आधा गिलास पानी। ज़्यादा पानी नहीं लेना, मटन में ग्रेवी थोड़ी सी अलग एकदम लगी हुई एकदम गाढ़ी ग्रेवी होती है तो ही अच्छा लगता है। उनमें पानी पानी जैसे कि मटन आपका अलग हो गया, पानी पानी सा मसाला हो गया, वैसा अच्छा नहीं लगता। तो यहाँ पे आधा ग्लास पानी डालिए। अब इनको एक सीटी लगा दीजिए। एक सीटी लगाने के बाद तो चलिए मैं यहाँ पे पानी डाल लेती हूँ और कुकर को एक सीटी लगा लेते हैं। उसके बाद आराम से गैस को बंद कर दीजिए और आराम से कुकर को ठंडा होने दीजिए। उसकी सीटी निकाल करके उसे मत खोलिए, ठंडा होने दीजिए, तब तेल मसाले सारे ऊपर आ जाएंगे। तो अब देखिए खोलने के बाद ये जितना दिखने में टेस्टी था उतना बना ही टेस्टी था। सब लोग खाए तो तारीफ़ ही किए। अगर आप भी मटन इस तरीके से बनाओगे तो आज एक बार बना लोगे ना, तो आज के बाद इसी तरीके से आप मटन बनाओगे। तो उम्मीद करती हूँ कि हमारी रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर आई है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, शेयर करिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी न्यू वीडियो आप तक पहुँच जाए। तो उम्मीद करती हूँ वीडियो अच्छी ही लगी होगी। मिलती हूँ ऐसी ही रेसिपी के साथ, ब्यूटी टिप के साथ, खट्टी मीठी बातों के साथ, कुछ यादों के साथ। Thank you so much.